नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vikas physical education study पर। मैं आपका साथी विकास लगातार खेल व शिक्षा की जानकारी के लिए बना हूँ आपके साथ। तो दोस्तों, हमारी आगामी परीक्षा है स्टेट की परीक्षा इसी महीने हो जाएगी और इससे आगे जो परीक्षाएं हैं वही बिहार में भी वैकेंसी आने की उम्मीद है, राजस्थान में भी और हरियाणा का पीजीटी में भी वैकेंसी ऐड हो सकती हैं। भाई पीजीटी के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए भी है, जो एमपीएड की है जिस स्टूडेंट ने वो पीजीटी के स्टेट पर फोकस करे, मेरी सलाह उनको ये रहेगी, क्योंकि वैकेंसी री-ऐड हो सकती हैं जो पीछे वैकेंसी निकली थी उसमें। और राजस्थान की वैकेंसी है और वही हिमाचल का भी आगे एग्जाम है और जितने भी स्टेट के एग्जाम है फिजिकल एजुकेशन के उनके लिए यह जो पेपर है टीजीटी एच टेट 2017, ये आपके लिए उपयोगी साबित होगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन W H O, W H O का मुख्यालय कहाँ है भाई? नई दिल्ली, वाशिंगटन, जिनेवा, डेनमार्क। तो राइट आंसर है भाई जिनेवा में। जिनेवा कहाँ पर है भाई? स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड की राजधानी है बर्न। सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को इसकी स्थापना हुई। टेड्रोस एधनॉम इसके जो डायरेक्टर थे भाई पीछे। आगे चलते हैं दोस्तों। आइसोटोनिक व्यायाम का संबंध है गति से, दमखम से, शक्ति से, लचीलेपन से। तो इसका राइट आंसर है भाई शक्ति से, ऑप्शन बी। आइसोटोनिक व्यायामों की खोज की भाई डी लून महोदय ने उन्नीस सौ चौवन में। जिन व्यायामों में गतिविधियां स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं उन्हें क्या कहा जाता है भाई? आइसोटोनिक व्यायाम कहा जाता है। आगे चलते हैं दोस्तों। योग दिवस कब मनाया जाता है? बीस जून, बाईस जून, इक्कीस जून, तेईस जून। तो वही योग दिवस मनाया जाता है इक्कीस जून को। ये इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। आगे चलते हैं दोस्तों। स्नैच का संबंध है जूडो से, हैंडबॉल से, कुश्ती से, भारोत्तोलन से। भाई भारोत्तोलन से है और क्लीन एंड जर्क का भी संबंध भारोत्तोलन से है। और भारोत्तोलन को महिलाओं के लिए दो हज़ार में शामिल किया गया था और भारत की बेटी कमर, कर्णम मल्लेश्वरी ने कांस्य पदक जीता था भाई। आधार, वजन और बल के बीच में कौन सी श्रेणी का उत्तोलक है भाई? प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है भाई। फलक्रम कह लो, धुरी कह लो, आधार कह लो, जो बीच में है तो वो प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है भाई। एक भाई ने कमेंट किया था भाई कि भाई बल बीच में, तो बल बीच में ना वो वजन बीच में, तो तीसरे उसका उत्तोलक है। नेगी नेगी है कोई भाई, उसको बता दूंगा नहीं भाई नेगी जी, प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में आधार बीच में रहेगा, दूसरे में वजन बीच में रहेगा और तीसरे में बल। आगे चलते हैं दोस्तों।
अगला क्वेश्चन है, पिचर शब्दावली किससे है भाई? हैंडबॉल से, फुटबॉल से, सॉफ्टबॉल से, बास्केटबॉल से। सॉफ्टबॉल से है भाई, इसकी जगह बेसबॉल होता वो भी आंसर इसी का आया था, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है भाई। वह रेखा जहाँ गति जगह लेती है, एक्सिस एक्सिस होती है दूरी भाई, प्लेन उत्तोलक गुरुत्वाकर्षण। वह रेखा जहाँ गति जगह लेती है उसे कहते हैं प्लेन। आगे चलते हैं दोस्तों, एथलेटिक देखभाल है, एथलेटिक देखभाल है उचित कपड़े, जूते, सुरक्षात्मक उपकरण, गरमाना व शीतलीकरण, ये सभी विकल्प सही हैं। ये भी भाई हमारी जो नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ की दीपक की बुक है पब्लिकेशन की, उससे लिया गया है, ऑप्शन डी। तो आपसे रिक्वेस्ट है भाई जो नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की बुक है उनसे मैं भी कुछ क्वेश्चन कराने की कोशिश करूंगा और आप उनको दोहरा लीजिए, दो तीन क्वेश्चन उनसे ज़रूर आ जाते हैं। आगे चलते हैं भाई, और ज़्यादा भी आ जाते हैं भाई, ये बेसिक क्वेश्चन भी हैं लगभग उन्हीं में ज़्यादा ही क्वेश्चन आते हैं। भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ अस्सी, बयासी, चौरासी, छियासी, चौरासी में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है भाई। आगे चलते हैं दोस्तों, हिच किक स्टाइल प्रयोग होती है गोला फेंक में, लंबी कूद में, ऊंची कूद में, भाला फेंक में। तो भाई इसका आंसर है ऑप्शन बी लंबी कूद में। इसका लैंडिंग पीठ है भाई नौ मीटर लंबा और दो पॉइंट पचहत्तर चौड़ा। हाँ जी, एक भाई ग्राउंड में पूछ रहा था, मैं स्टेडियम में था तब, हमारा फिजिकल टीचर ही है एक दोस्त। हृदय से खून ले जाने वाली हैं, हृदय में खून अशुद्ध रक्त हृदय में खून कौन लाती हैं? शिराएं और हृदय से ले जाती हैं भाई धमनियाँ, ऑप्शन ए आर्टरीज। सबसे बड़ी धमनी है एरोटा महाधमनी, और फुफ्फुस धमनी में अशुद्ध रक्त होता है, बाकी सभी धमनियों में शुद्ध रक्त होता है। शिराओं में अशुद्ध रक्त होता है और फुफ्फुस शिरा में, शिराओं में अशुद्ध होता है और फुफ्फुस शिरा में शुद्ध रक्त है भाई। मानव शरीर की सबसे लंबी अस्थि ह्यूमरस, ह्यूमरस ऊपरी बाहु की, की हड्डी अभी सबसे बड़ी फिबुला, टिबिया, फीमर। तो फीमर है जो जांघ की हड्डी, वो सबसे लंबी हड्डी है। उसके बाद है वही फिबुला, टिबिया, ह्यूमरस, ये उसके बाद आती है। स्पीड प्ले किसका भाग है? ये दो हज़ार चौदह में गलत हुआ था, आज तक भाई ये, ये क्वेश्चन मैं कम से कम दो सौ बार बता चुका हूँ आपको अपनी वीडियो में। बार प्रशिक्षण का, अंतराल प्रशिक्षण का, परिधि प्रशिक्षण का, फाटलेक का। तो फाटलेक, फाटलेक प्रशिक्षण विधि, फाटलेक स्वीडिश भाषा का शब्द है, स्वीडन में ईजाद हुई। गोस्टा आलमोर ने इसे ईजाद किया और आस्टार्ड ने इसे विकसित किया था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो गया भाई। आगे चलते हैं दोस्तों, दीपिका कुमारी, दीपिका कुमारी का संबंध बैडमिंटन, जिम्नास्टिक, लान टेनिस, तीरंदाजी, तीरंदाजी से है भाई, ऑप्शन डी।
और तीरंदाजी की अंतर्राष्ट्रीय संस्था को फीटे कहा जाता है। और लिम्बाराम का संबंध भी वही तीरंदाजी से, ये क्वेश्चन भी आ सकता है। डेकाथलान मिलकर बनता है। डेकाथलान दस में दस प्रतियोगिताएं होती हैं, पुरुषों के लिए होती है, दो दिन की होती है। छः धावन धावन चार यानी कि छः ट्रैक चार फील्ड, चार ट्रैक छः फील्ड, तीन ट्रैक सात फील्ड, सात ट्रैक तीन फील्ड। तो भाई चार ट्रैक छः फील्ड, ये इवेंट होती हैं डेकाथलान में। और अंतिम इवेंट डेकाथलान का अंतिम इवेंट होता है भाई पंद्रह सौ मीटर। यह क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। शारीरिक शिक्षा का क्लासिकल युग कहा जाता है होमर काल को, स्पार्टा काल को, पूर्व एथेंस काल को, उत्तर एथेंस काल को। क्लासिकल एज, क्लासिकल एज कहलाता है भाई कौन सा काल? स्पार्टा काल। एक मूवी भी बनी थी तीन सौ, उसमें स्पार्टा के ही योद्धाओं का वर्णन था। स्पार्टा का राजा लियोनाइडस जो तीन सौ सैनिकों के साथ लोहा लेते हुए रोम के राजा से वो शहीद हो जाता है, लेकिन वो हार नहीं मानता। पिंग पोंग, पिंग पोंग कहलाता है वही judo, wushu, table tennis, lawn tennis. तो टेटे, टेटे का दूसरा नाम पिंग पोंग है भाई। और उन्नीस सौ अट्ठासी में इसे शामिल किया गया था ओलंपिक में, और वही पैरा ओलंपिक में उन्नीस सौ साठ में शामिल किया गया था। नेति और लेट शब्दावली भी टेटे से और वही रैली भी, ये भी आ सकता है। नेति क्या का संबंध है? क्रिया से, आसन से, प्राणायाम से, बंद से। तो नेति क्या है भाई? क्रिया है। नेति वही जल नेति होती है, सूत्र नेति, रबड़ नेति, ये नाक से पानी निकाला जाता है और ये सूत्र व रबड़ निकाले जाते हैं। तो नेति, धोती, वस्ती, त्राटक, कपालभाति, ये सभी क्या हैं? क्रियाएं हैं। ईश्वर प्राणिदान भाग है यम का, नियम का, आसन का, प्राणायाम का। तो ईश्वर प्राणिदान भाग है भाई नियम का। सोच शुद्धि तप स्वाध्याय ईश्वर प्राणिदान। और भाई ये अगला क्वेश्चन भी नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ की बुक से है। कृत्रिम श्वास की विधियाँ सेफर, सिल्वेस्टर, मुंह व नाक विधि, ए बी दोनों। तो ए बी दोनों इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। मोरारजी देसाई योग संस्थान कहाँ है? हरिद्वार, ऋषिकेश, पूना, नई दिल्ली। तो इसका राइट आंसर है भाई नई दिल्ली में है मोरारजी देसाई योग संस्थान। ये भाई आईटीओ से पहले पड़ता है, थोड़ा सा आपने देखा होगा। दिल्ली, हमारे स्टूडेंट दिल्ली से भी हैं और हरियाणा से भी हैं बहुत से, और यूपी से भी। तो नई दिल्ली इसका राइट आंसर है। और दिल्ली की स्थापना जाट राजा अनंगपाल तोमर ने की थी और भाई अंग्रेजों ने कलकत्ता से उन्नीस सौ ग्यारह में घोषणा की और उन्नीस सौ बारह में दिल्ली को राजधानी बना।
किस राज्य से कर्णम मल्लेश्वरी भारोत्तोलक संबंधित है? कर्नाटक, केरला, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश। तो भाई एक छोटी सी ट्रिक है, ये सोचकर याद करते थे जब हम आपकी तरह स्ट्रगलर थे, भाई कर्णम मल्लेश्वरी आंधी थी तो आंध्र प्रदेश से। और इनकी शादी हुई है भाई हरियाणा में, इनके जो हस्बैंड है वो एक प्रशिक्षक हैं, तो आंध्र प्रदेश ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। पाठ योजना के भाग हैं, part of lesson plan are एकत्रीकरण और उष्मीकरण, असेंबली एंड वार्मिंग अप, बिल्कुल ठीक है भाई। नए पाठ का शिक्षण, टीचिंग न्यू लेसन, बिल्कुल ठीक। कौशलाभ्यास मनोरंजन आपने बीपीएड में किए भी होंगे, ये सभी विकल्प सही हैं, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है भाई। आगे चलते हैं। ये जो पेपर है भाई, इसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन एक प्री एग्जाम हुआ था पीजीटी का 2014 का, उसमें से लिए गए थे ज़्यादातर क्वेश्चन। पेरो पेरियोब्राइन तकनीक का संबंध किस खेल से है भाई? तस्तरी फेंक, discus throw, javelin throw, hammer throw, shot put. Peri O'Brien भाई किस खेल से है? गोला फेंक से। पेरियोब्राइन और डिस्कोपट ये गोले को फेंकने की तकनीक है। और गोले का वजन महिलाओं के लिए चार किलोग्राम और पुरुषों के लिए सात पॉइंट छब्बीस किलोग्राम, आपको ये याद रखना है। एक का एक मरण स्टैंडर्ड का संबंध हॉकी से, फुटबॉल से, हैंडबॉल से। भाई देखो ये मानता है बोर्ड बास्केटबॉल से, लेकिन अन्य गेमों में भी वही स्टैंडर्ड है। बास्केटबॉल ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, ये माना है बोर्ड ने। लेकिन स्टैंडर्ड पहले तो बहुत से गेमों से रिलेटेड था, कुश्ती से भी था भाई, जहाँ तक मेरी जानकारी है कुश्ती में सौ परसेंट शोरूम पहले स्टैंडर्ड था। कुंभक का संबंध है आसन से, प्राणायाम से, प्रत्याहार से, धारणा से। तो भाई कुंभक का संबंध ये भी बता चुका हूँ बहुत बार, प्राणायाम से है। कुंभक का अर्थ होता है श्वास को रोकना और प्राणायाम का अर्थ है श्वास, आयाम का अर्थ है नियंत्रण, श्वास पर नियंत्रण। ये यम नियम आसन प्राणायाम चौथा भाग है। और कुंभक अंत कुंभक होता है और बाह्य कुंभक, और भाई डीपली जाते हैं तो आठ भेद बताते हैं कुंभक के। राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन स्थल 2014 का। कुछ तो ऐसे बेवकूफ़ हैं भाई, मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन मैंने बता भाई 2014 खेल हुए ग्लासगो में, इसमें ग्लासगो ऑप्शन में नहीं मिला तो भाई वो तो भूल गए। इंग्लैंड भारत में है नहीं ग्लासगो, इंग्लैंड में नहीं है, ऑस्ट्रेलिया में नहीं है, ग्लासगो स्कॉटलैंड की राजधानी है भाई, स्कॉटलैंड ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। कुछ हमारे दोस्तों ने गलत कर दिया था भाई ये, और इसका खामियाजा उन्हें बहुत बुरी तरह से भुगतना पड़ा था।
थकान के प्रति प्रतिरोध की क्षमता कहलाती गति, शक्ति, सहनशीलता, लचीलापन। सहनशीलता ये ज़्यादातर क्वेश्चन है भाई जो हमारी नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की बुक से ही ज़्यादा यह पेपर उठाया गया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ओलंपिक ध्वज में कितने चक्र होते हैं? थोड़ा हल्का लेवल था भाई इसका। ओलंपिक ध्वज में पांच चक्र होते हैं। नीपिका हिल इसका मैंने एक वो बताई थी ट्रिक छोटी सी, नीपिका नीला पीला काला हरा लाल। नीला यूरोप को प्रदर्शित करता है, पीला एशिया को, काला अफ्रीका को, हरा ऑस्ट्रेलिया को और लाल अमेरिका को। आगे चलते हैं दोस्तों। ओलंपिक का आदर्श वाक्य साइटिस अल्टियस फोर्टियस से तात्पर्य है तेजतर उच्चतर सुदृढ़। पहला ही ऑप्शन इसका राइट आंसर है। फादर हेनरी डिडोन ने ये दिया था। आगे चलते हैं दोस्तों। मांसपेशी की चोट है मोच, मोच लिगामेंट की चोट है, रगड़ ये त्वचा की चोट है, नीलवी त्वचा की चोट है और वही खिंचाव, ये ऑप्शन बी। मेरुदंड के एक तरफ मोड़ को कहते हैं खाइपोसिस, लार्डोसिस, स्कोलियोसिस, स्पॉन्डिलाइटिस। तो भाई स्कोलियोसिस इसका राइट आंसर है। अलाइनोमीटर द्वारा यह मापा जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ये भी भाई नाइन से लेकर इलेवेंथ की, इलेवेंथ का चैप्टर है शरीर की विकृतियाँ। आप वे बुक्स थोड़ा सा दोहरा लेना। प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल आयोजित हुए, बहुत आसान क्वेश्चन है भाई, ये हुए एथेंस में छः अप्रैल अठारह सौ छियानवे को पैन एथना स्टेडियम में ये हुए थे। और भाई अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस छः अप्रैल को ही मनाया जाता है। शारीरिक शिक्षा तथा केंद्रीय मन-, मनोरंजन परामर्श बोर्ड की स्थापना हुई। पीछे एग्जाम करवा था उसमें 1960 था भाई ऑप्शन में, लेकिन वो गलत था, 1950 में भाई। कैबे पर कब हुई? कैबे पर C A B P E R, central advisory board of physical education and recreation 1950 में, और ए आई सी एस अखिल भारतीय खेलकूद परिषद उन्नीस सौ चौवन में। एड हॉक इंक्वायरी कमेटी उन्नीस सौ अट्ठावन में भाई। शरीर की बनावट का सूचक, शरीर बनावट सूचक है। Posture is an index of चरित्र का, स्वास्थ्य का, व्यक्तित्व का, स्वस्थता का। तो भाई ये है व्यक्तित्व का, पर्सनैलिटी का, ऑप्शन सी।
न्यूटन द्वारा प्रतिपादित गति का नियम कहलाता है। भाई न्यूटन ने प्रिंसिपिया नामक पुस्तक में गति के नियम दिए। पहला नियम दिया जड़त्व का, दूसरा त्वरण का और तीसरा क्रिया की प्रतिक्रिया का। दूसरा नियम होगा त्वरण का, law of acceleration, option C इसका राइट आंसर है। एथलेटिक्स में पहली बार कृत्रिम धावन पथ का प्रयोग किस वर्ष हुआ? आज सुबह ही भाई कम इस पे जो कृत्रिम धावन पथ है इस पर दौड़ रहे थे सिंथेटिक ट्रैक पर, तभी एक दोस्त ने ही पूछा, मैं कहा भाई उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको ओलंपिक में हाई एल्टीट्यूड पर हुए थे ये उन्नीस सौ अड़सठ में, और पहली बार मस्कट लाएगा पालेमा कबूतर। मैक्सिको में भाई फुटबॉल का ज़्यादा क्रेज है। मानव जीवन की मनोभौतिक एकता है आत्मा और मन का विकास, शरीर और हृदय का विकास, मन तथा मांसपेशियों का विकास, मन तथा शरीर का विकास। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है भाई। अगला क्वेश्चन है हड्डियों का अध्ययन। हमारे कुछ दोस्त गलती करते हैं, ऑर्थोलॉजी होता जोड़ों का अध्ययन, हड्डियों का अध्ययन है ऑस्टियोलॉजी। ऑस्टियोलॉजी हड्डियों का अध्ययन है भाई, जोड़ों का अध्ययन है ऑर्थोलॉजी। मायोलॉजी किसका अध्ययन है भाई? मांसपेशियों का। न्यूरोलॉजी मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र का। प्रथम एशियाई खेलों का शुभंकर था। प्रथम एशियाई खेल भाई उन्नीस सौ बयासी में नई दिल्ली में नेशनल स्टेडियम में हुए, इनका शुभंकर था भाई जंतर मंतर। और उन्नीस सौ बयासी के जो खेल थे उनका था अप्पू। परिसंचरण तंत्र का मुख्य भाग है किडनी, हृदय, फेफड़े, यकृत। हृदय भाई, हृदय का वजन ढाई सौ से तीन सौ ग्राम है भाई भाई। और हृदय का आकार एक बंद मुट्ठी का होता है, इसमें चार कपाट होते हैं, चार इसके भाग होते हैं, ऊपरले भागों को आलिंद और निचलों को निलय कहा जाता है। मानव शरीर के कार्यों का अध्ययन है शरीर की रचना विज्ञान, एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, पेशीय गति विज्ञान, किनेसियोलॉजी और वही मानव शास्त्रीय विज्ञान। तो इसका राइट आंसर है शरीर क्रिया विज्ञान, फिजियोलॉजी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। कम वजन का संपर्क है, हिंदी में पढ़ा समझ में नहीं आया भाई कम वजन। फेदर वेट, फेदर वेट पहले तो भाई कुश्ती में भी था, लेकिन अब ये बॉक्सिंग से ही दिया गया भाई, बॉक्सिंग में ये फेदर वेट, ये इसका राइट आंसर है भाई डी बॉक्सिंग।
डी। आगे चलते हैं दोस्तों, कबड्डी में लोना के लिए लोना शब्दावली कबड्डी से है, सुपर टैकल शब्दावली भी कबड्डी से है, बोनस भी कबड्डी से है, और लोना के लिए दो अंक दिए जाते हैं भाई। कितने? दो अंक। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों, ऑफ साइड नियम हॉकी से, बास्केटबॉल से, हैंडबॉल से, फुटबॉल से। तो ऑफ साइड नियम फुटबॉल से है और फुटबॉल विश्व का सबसे लोकप्रिय खेल है और फुटबॉल इंटरनेशनल फुटबॉल फेडरेशन का मुख्यालय भाई ज्यूरिख में है। ये भी क्वेश्चन आया है। कोमल ऊतकों की चोटें हैं मोच, खिंचाव, नील, ये सभी, ये सभी इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। आगे चलते हैं दोस्तों, धावन पथ की एक पंक्ति की चौड़ाई, ये भी डिस्कस हुआ था भाई, आसान क्वेश्चन है। ट्रैक पर जाते हैं तो बातें हो जाती हैं। एक पॉइंट बाईस मीटर और स्टैंडर्ड ट्रैक चार सौ मीटर का होता है भाई। पेशीय गति विज्ञान अध्ययन है kinesiology study of human motion, मानव गति का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों, शारीरिक शिक्षा की भ्रांतियां हैं। यह क्वेश्चन वही डीएसएसबी में भी आया था। शरीर सौष्ठव, शारीरिक प्रशिक्षण, अनुशासन, ये सभी। तो भाई आपको इसका कमेंट में आंसर देना है इस क्वेश्चन का कि body building, physical training, discipline, all option आज ऑल राइट। मिसकॉन्सेप्शन क्या है फिजिकल एजुकेशन की, आपको कमेंट में इसका जवाब देना है भाई। डीएसएसबी में ये क्वेश्चन आ चुका है। कोशिका का पावर हाउस, और क्वेश्चन को मैं पहले करा भी चुका हूँ डीएसएसबी के एग्जाम में। कोशिका का पावर हाउस कहलाता है गोल्जी कोय, रिक्तिका, न्यूक्लियस, माइटोकॉन्ड्रिया। तो वही पावर हाउस ऑफ सेल है माइटोकॉन्ड्रिया। और केंद्रक, केंद्रक होता है कोशिका का नियंत्रण केंद्र। केंद्रक की खोज की थी भी रॉबर्ट ब्राउन ने। भारत में दूसरी बार एशियाई खेल कब हुए? अभी बताया था भाई उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार और दूसरी बार उन्नीस सौ बयासी में। और इनका मस्कट क्या था भाई? अप्पू, अप्पू इनका मस्कट था, शुभंकर अप्पू था। रक्त क्या है भाई? कोशिका, तरल संयोजी ऊतक, अंग संस्थान। तो क्या है भाई रक्त? रक्त है तरल संयोजी ऊतक। हेमेटोलॉजी रक्त का अध्ययन है भाई, और रक्त में प्लाज्मा का अध्ययन है सेरोलॉजी। हृदय की अंदरूनी परत कहलाती है एंडोकार्डियम, मायोकार्डियम, एपिकार्डियम, पेरिकार्डियम। तो भाई हृदय की बाहर अंदरूनी परत है एंडोकार्डियम, मध्य मायोकार्डियम। और भाई बाह्य परत कई जगह नेट पे पे एपी दिया गया, कई जगह पैरी है भाई। रंगास्वामी खेल, रंगास्वामी कप का संबंध किस खेल से है? यह चेन्नई में यह प्रतियोगिता आरंभ हुई थी। यह भी वही दीपक की बुक से ही लिया गया है। Volleyball, football, basketball, hockey. Hockey Rangaswamy एक अखबार के संपादक थे, उन्हीं के नाम पर यह कप दिया जाता है। आपको बताना भाई, चलो एक छोटा सा क्वेश्चन और देता हूँ। यह प्रतियोगिता कब से रंगास्वामी, पहले इसका और नाम था, कब से रंगास्वामी के नाम से यह प्रतियोगिता खेली जा रही है? तीन सेकंड नियम कार्यान्वित होता है फुटबॉल में, हैंडबॉल में, बास्केटबॉल में, एथलेटिक्स में। तो इसका राइट आंसर है भाई बास्केटबॉल में। और बास्केटबॉल के जनक है जेम्स नाइस्मिथ, और पच्चीस गुणा अठारह इसके कोर्ट का आकार होता है। और भाई पहले नंबर होते थे इसमें चार से पंद्रह खिलाड़ियों के, अब है जीरो से निन्यानवे, आपको ये याद रखना भाई। और इसके पहले अर्जुन अवार्डी थे सरबजीत सिंह। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत, वक्र, ग्रहणी, अग्नाशय। तो भाई मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है लीवर, इस डेढ़ किलोग्राम इसका वजन होता है। दूसरी बड़ी ग्रंथि सेकंड लार्जेस्ट है अग्नाशय, यह सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है और लेकिन सेकंड लार्जेस्ट है। और सबसे बड़ी अंदरूनी अंतःस्रावी ग्रंथि है भाई थायराइड। पिथियन खेलों का संबंध है होमरिक काल से, एथेंस काल से, स्पार्टा काल से, स्वर्ण युग से। तो भाई होमरिक के पिथियन खेल होते थे एथेंस काल काल में और ये डेल्फी में खेले जाते थे। सैन्य क्षमता को विकसित करने की विधियां हैं आइसोमेट्रिक व्यायाम, नियंत्रित प्रशिक्षण विधि, त्वरण दौड़, आइसोकाइनेटिक व्यायाम। आइसोमेट्रिक व्यायामों की खोज की भी एडिंगर तथा मुलर ने। नियंत्रण प्रशिक्षण विधि की खोज की वैन क्रेस्ट ओकेवन ने, और आइसोकाइनेटिक व्यायामों की खोज करी भी पेरिन महोदय ने। तो निरंतर प्रशिक्षण विधि सहन क्षमता को विकसित करने की सबसे बेस्ट विधि है, वैन क्रेस्ट ओकेवन ने दी थी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। आइसोकाइनेटिक व्यायामों का सबसे अच्छा उदाहरण हल्के तालबद्ध व्यायाम, दीवार के खिलाफ दबाव। दीवार के खिलाफ दबाव है भाई वो क्या है? आइसोमेट्रिक है। और वही फ्री हल्के तालबद्ध व्यायाम रिदमिक एक्सरसाइज है, एक पैर पर संतुलन बैलेंस के लिए आइस स्केटिंग। यह उपकरण के साथ भी हर किस्म आइसोटोनिक और आइसोमेट्रिक का मिश्रण है और आइस स्केटिंग इसका सबसे अच्छा उदाहरण है, ऑप्शन डी। अगला वही शटल कॉक। शटल कॉक किसमें प्रयोग होती है? वही बैडमिंटन में। और अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन संघ की स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस और भारतीय बैडमिंटन संघ की स्थापना भी उन्नीस सौ चौंतीस। तो शटल कॉक का वजन होता भी चार पॉइंट पचहत्तर से साढ़े पाँच ग्राम, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों हमारा यह क्वेश्चन पेपर यहीं पूरा होता है। लगातार हमारे साथ बने रहिए। आपकी आगामी परीक्षा के लिए ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी मददगार सिद्ध होंगे। जय हिंद, जय भारत।